Hello friends, welcome to our YouTube channel Learn with R K S. आज का हम excel के अंदर H lookup, V lookup, drop down list and sum if को कैसे यूज़ में लेते हैं, इनके फॉर्मूलेज को वो देखेंगे। सपोज़ हमें hlookup का लगाना है, ठीक है, तो हमने फॉर्मूला लगाया इसका hlookup का इक्वल्स टू hlookup, फिर ब्रैकेट लगाया। अब आपको लुकअप वैल्यू देनी है, जिसे आपने लुकअप वैल्यू दे दी ये, ठीक है, कोमा लगाया, टेबल एरे सेलेक्ट करनी है, ये आपकी पूरी टेबल हुई, इस टेबल को आपने सेलेक्ट कर लिया कि इसमें से आपको वैल्यूज़ लेनी है, ठीक है। फिर उसके बाद में आपने कोमा लगाया, फिर आपको बोला कि रो नंबर लगाना है। रोज़ आपकी ये हैं one two three four five six seven. Suppose आपको दिव्या के नंबर्स जानने हैं, कितने कितने हैं इसके, हिंदी में कितने हैं, इंग्लिश में, मैथ्स में एंड साइंस में, ठीक है। तो आपने दिव्या का रो नंबर क्या है आपका छः, तो आपने यहाँ पे लिख दिया छः नंबर, ठीक है। फिर आपने यहाँ पे रेंज लुकअप लगाना है। रेंज लुकअप क्या होता है आपका, बेसिकली अगर आप यहाँ पे फॉल्स लिख देंगे तो आपका एग्जैक्ट मैच दिखा देगा वो कि आपका एग्जैक्ट मैच क्या आ रहा है, ठीक है। अब आप यहाँ पे ब्रैकेट बंद करने के बाद एंटर कर दीजिए। अब यहाँ पे जैसे आप जो भी लिखेंगे, अगर हिंदी लिखेंगे तो दिव्या के हिंदी के मार्क्स आ जाएंगे, इंग्लिश लिखेंगे तो इंग्लिश के आ जाएंगे, मैथ्स के आ जाएंगे, साइंस के आ जाएंगे, जो भी वर्ड लिखेंगे आप उसके आ जाएंगे। सपोज जैसे अपन ने हिंदी के लिखे यहाँ पे, तो दिव्या के हिंदी के नंबर आ गए एटी फोर। आप यहाँ से चेक कर सकते हैं दिव्या के हिंदी के एटी फोर मार्क्स हैं। अब अगर आप यहाँ पे इंग्लिश लिखते हैं तो दिव्या के इंग्लिश के मार्क्स आ जाएंगे नाइन्टी, देख लीजिए आप। अगर आप साइंस लिखेंगे तो उसके एटी फोर आ जाएंगे, साइंस लिखा एटी फोर आ गए, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आपको vlookup को यूज़ में लेना हो तो vlookup का क्या फॉर्मूला होता है, equals to V lookup, bracket लगाया आपने। अब आपको लुकअप वैल्यू लेनी है, जैसे आपने लुकअप वैल्यू ले ली ये, ठीक है। उसके बाद आपने लगाया कोमा। अब आपको टेबल एरे, सपोज आपने यही टेबल एरे सिलेक्ट कर ली इसके लिए, ठीक है। अब आपको इसमें क्या कॉलम इंडेक्स नंबर देना है कि आपको किस कॉलम के नंबर्स चेक करने हैं। One two three four five six के कॉलम नंबर हो गए। सपोज आपको मैथ्स के नंबर्स चेक करने हैं इन सबके, ठीक है। तो मैथ्स के मैथ्स किस कॉलम में, चार नंबर कॉलम में, तो यहाँ पे लिख दीजिए आप चार, ठीक है। फिर आपने लगाया कॉमा। आपको रेंज लुकअप क्या देना है यहाँ पे, फॉल्स लिख दीजिए आप, ठीक है। फॉल्स लिखने से क्या हुआ, एग्जैक्ट मैच दिखा देगा आपको, अप्रोक्सीमेट नहीं दिखाएगा। फिर ब्रैकेट बंद करने के बाद एंटर लगा दीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद में आप जैसे आप यहाँ पे लिखेंगे, अगर आपने रवि लिखा तो रवि के मैथ्स के नंबर आ जाएंगे, अमित लिखा अमित के मैथ्स के, सुमित, विपिन, दिव्या, संजू, इस तरीके से सबके मैथ्स के नंबर आ जाएंगे, ठीक है। सपोज आपने सुमित लिखा यहाँ पे, तो सुमित के आप देख लीजिए सेवेंटी फोर नंबर आए। अब देख चेक करते हैं अपन यहाँ पे सुमित, सुमित के seventy four number, done. It means ये सही है अपना फॉर्मूला, ठीक है। सपोज अपन ने यहाँ पे संजू लिखा, संजू संजू के नंबर बता देगा ये एटी फोर है मैथ्स के अंदर, ठीक है। सपोज अपन ने यहाँ दिव्या लिखा, दिव्या के आगे नाइन्टी फोर, डन। अब एक ड्रॉपडाउनlist का कंसेप्ट क्या होता है, बेसिकली ड्रॉपडाउनlist का कंसेप्ट होता है अगर आपको इन सब की लिस्ट बनानी हो तो कैसे बनाएंगे आप, तो इसके लिए अपने को डेटा में जाना होगा। डेटा में जाने के बाद डेटा वैलिडेशन का एक टॉपिक होता है, उसके अंदर जाना होगा, फिर ऐसा खुल जाता है। इसमें ये जो अलाउ होता है इसके अंदर आपको लिस्ट के अंदर जाना होगा, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे सोर्स सेलेक्ट करना है आपको, तो सोर्स आपको इन चीज़ की लिस्ट बनानी है तो इस सोर्स को सिलेक्ट कर लीजिए आप, ठीक है। फिर आप ओके पे क्लिक कर दीजिए तो आपका लिस्ट बन गई, ड्रॉपडाउनlist, ठीक है। ये बन गया, देखो रवि, अमित, यही तो आपने लिस्ट सेलेक्ट की थी अभी सोर्स के अंदर, रवि, अमित, सुमित, विपिन, दिव्या, संजू, ठीक है। सपोज अपन ने सुमित सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब जैसे अपन ये आपकी ड्रॉपडाउनlist कंप्लीट हो गई। अब इसका एक बार अपन थोड़ा कलर कर देते हैं तो थोड़ा दिखने में अच्छा लगेगा ये, ठीक है। सुमित हो गया एंड इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं, डन। अब sum if का फॉर्मूला क्या होता है बेसिकली, तो sum if का अपन यहीं पर ट्राई कर लेते हैं sum if का, ठीक है। तो sum if का फॉर्मूला क्या होता है, इक्वल्स टू किया आपने, यहाँ लगाया आपने sum if, फिर आपने ब्रैकेट स्टार्ट किया। अब आपको एक रेंज देनी है, ठीक है। रेंज बेसिकली क्या होगी आपकी, ये ही पूरी रेंज होगी, ठीक है। ये आपकी होगी रेंज। आपको कॉमा लगा क्राइटेरिया देना है। क्राइटेरिया आप जैसे इसमें जो भी इनपुट करेंगे ना उसका रिजल्ट यहाँ आएगा, तो ये आपका क्राइटेरिया ये हो गया इसके अंदर, ठीक है। अब सम रेंज आपको देनी है क्योंकि आपको किस चीज़ के नंबर्स चेक करने हैं। जैसे अपन ने लिस्ट ये वाली दी है तब इसमें हिंदी के, इंग्लिश के, मैथ्स के, साइंस के, किसके नंबर चेक करने हैं। सपोज आपको साइंस के नंबर चेक करने हैं इन सबके, ठीक है। तो आपने यहाँ से नंबर्स हैं इसके, तो इन सबको सिलेक्ट किया, फिर अपने ब्रैकेट बंद किया, एंटर किया। अब सुमित के जैसे सिक्सटी नाइन नंबर्स आ गए, रेंज पूरी यहाँ से लेनी होगी, ठीक है। ये अपन ने ले ली। अब इसके आगे सुमित के सेवेंटी फाइव मार्क्स हैं साइंस के अंदर, डन। अब उसी तरीके से जैसे आपको अगर किसी और के चेक करने हो नंबर्स, अमित के चेक करने हो, अमित के अमित के सेवेंटी नंबर आ गए, देख लीजिए, ठीक है। अब आपको जैसे दिव्या के चेक करने हैं, दिव्या पे क्लिक किया आपने, एटी फोर आ गए दिव्या के साइंस में, ठीक है। ऐसे ही आपको विपिन के चेक करने हैं, विपिन के आ गए सिक्सटी नाइन मार्क्स। तो इस तरीके से आपके ये पूरा कंप्लीट हो गया, डन। तो this is our today's class complete. Please subscribe our channel Learn with R K S for more such types of videos. Thank you.